स्वाद अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रसिपी अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नमस्ते और वेल्कम टू स्वाद अनुसार मैं हूँ जसलीन और मैं आपके लिए लाई हूँ एक पॉप्टुलर कश्मीरी चटनी जिसका नाम है मुझ चटीन याने मूली की चटनी मूली की चटनी बनाने के लिए हम लेंगे एक मीडियम साइज मूली एक तक्रीबन तीन से चार लोगों को सर्व करेगी हम इसको सबसे पहले पील कर लेंगे अब हम मूली के एजिस चॉप कर लेंगे और फिर इसको ग्रेट करेंगे ऐसे अब जैसे चाहे ग्रेट कर सकते हैं फिर बारिक रखना हो बारीक रखना हो बारिक रखिए थोड़ा भाषोगा रखना थोरामोटा रखिए क्यूंकि मूली में पानी का गण्टेंट बहुत ज्यादा होता है इसलिए हम इसको चट्नी बनाने के पहले थोड़ा निचोड लेंगे इसका पानी इसको श्क्वीज करी अच्छे से और जितना पानी निकलता है निकाली ए मूली की चटनी हम दो स्टाइल में बनाएंगे आज एक थोड़ा ड्राय बिना दही के और एक दही के साथ बगेर दही की बनाने के लिए पहले इसमें से हम दो मुठी मूदी अलग कर लेते हैं फिर हम इसमें डालेंगे ये कश्मीरी रेज चिली पाउडर है तो ये इतनी तीखी नहीं होती है पर इसका रंग बहुत सुंदर आता है लाल ये आदा चोटी चम्मच नमक स्वाधनुसार आदा चोटी चम्मच जीरा पाउडर इसको मिक्स कर लीजें ये आपके मीट्स के सा साथ ग्रेवी के साथ बहुत अच्छी कम्माइन होती है दही वाली चटनी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक फाइनली चॉप्ट ग्रीन चिली हरी मिर्ची अगें जीरा पाउडर आदा चोटी चमच नमक स्वाधनुसार इसमें आप थोड़े अखरोट भी डाल सकते अब हम दही डालेंगे थोड़ा ध्यान रखें कि चटनी के लिए दही थोड़ा गाड़ा ही लें दही को थोड़ा सा बीट कर लें ताकि वो स्मूध हो जाए एकदम फिर इसमें इतना दही आड़ करें कि वो कंसिस्टेंसी उसका रहते का नहीं चटनी का रहे तो चार-पांच चमच दही डालके पहले इसको मिक्स कर लें फिर और आड़ करें अगर जरूरत हो तो यह देखिए यह कंसिस्टेंसी एकदम सही है ना जादा पतला और ना जादा गाड़ा अब इसमें गार्णिश के लिए उपर से डाल देते हैं ना फ्रेश धन्या यह रेड़ी हो गई हमारी दो प्रकार की मूली की चटनी आप इसे जरूर ट्राय करें और हमें पीड़बा एनसाओ